जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। रीडिंग कैंपेन जो कि हंड्रेड डेज़ प्रोग्राम है, इसके सप्ताह दो यानी कि वीक टू का कार्यक्रम हमें कल प्राप्त हो चुका था और हमने अपना कार्य शुरू भी कर दिया है। तो अब हमने जब कार्य शुरू कर दिया है तो उसका register में हम नोट भी करते चलें। इसके लिए मैंने जो इस बार register बनाया है वो आपको इसमें शेयर कर रही हूँ। ये हफ्ता सत्रह जनवरी से बाईस जनवरी तक चलेगा। इस बार इसमें बाल वाटिका से लेकर कक्षा आठ तक के लिए गतिविधियाँ भेजी गई हैं। तो चलिए देख लेते हैं इस बार हम अपना register कैसे मेंटेन करेंगे। जैसे मैंने किया है, यदि आपको सही लगे आप भी वैसा ही अपना register मेंटेन कर सकते हैं। रीडिंग कैंपेन जो दूसरा सप्ताह है इसका, वो सत्रह जनवरी 2022 से 22 जनवरी 2022 तक चलेगा। इसमें जो इस बार गतिविधि भेजी गई हैं वो आयु वर्ग के हिसाब से है, जो कि बाल वाटिका से लेकर कक्षा छः से आठ तक के लिए भेजी गई हैं। बाल वाटिका जो कि कक्षा एक से पहले की क्लासेस या कह सकते हैं हम लोग इंग्लिश मीडियम में प्रिपरेटरी क्लासेस जो होती थी वो बाल वाटिका के अंतर्गत अब आने लगी हैं। पिछले हफ्ते जब हमने अपना register मेंटेन किया था तो हमने गतिविधि के अंतर्गत तीन कॉलम बनाए थे, लेकिन इस बार क्योंकि उन्होंने बाल वाटिका के लिए भी कार्य योजना भेजी है, गतिविधियाँ भेजी हैं, इसलिए इस बार हम गतिविधि के अंतर्गत चार कॉलम बनाएँगे। पहला बाल वाटिका का, दूसरा कक्षा एक से लेकर दो तक का, फिर कक्षा तीन से पाँच का और चौथा कॉलम इसमें होगा कक्षा छः से आठ तक के बच्चों के लिए। अब देख लेते हैं जो जो गतिविधि उन्होंने भेजी थी। सोमवार को बाल वाटिका में सुनो कहानी अकेली मछली, कक्षा एक दो के लिए भी यही था, सुनो कहानी अकेली मछली। कक्षा तीन से पाँच के लिए सुनो कहानी भबी भैंस, कक्षा छः से आठ के लिए पढ़ो कहानी एक दूजे के लिए। मंगलवार को बाल वाटिका में सुनो कहानी बहादुर मिमी, कक्षा एक दो के लिए पढ़ो कहानी मेढक का तारों भरा सपना, कक्षा तीन से पाँच के लिए पढ़ो कहानी आछी। आछी की कहानी मैंने अपना वीडियो बनाया है, आप उस पर देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पे जाकर। कक्षा छः से आठ के लिए सुनो कहानी ऊँट के अंडे। बुधवार को बाल वाटिका में सुनो कहानी जूते और मोजे। कक्षा एक और दो में सुनो कहानी हमला हुआ। कक्षा तीन से पाँच में सुनो कहानी कुट्टी और कक्षा छः से आठ के लिए पढ़ो कहानी मैंगोज़ एवरीवेयर। गुरुवार को बाल वाटिका में सुनो कहानी परेशान पहिया। कक्षा एक दो के लिए पढ़ो कहानी दीदी का रंग बिरंगा खजाना। कक्षा तीन से पाँच के लिए पढ़ो कहानी अपना भोटू। कक्षा छः से आठ के लिए सुनो कहानी परेशान पहिया। शुक्रवार को बाल वाटिका में सुनो कहानी मेढक यात्रा। कक्षा एक और दो के लिए सुनो कहानी गिलहरी। कक्षा तीन से पाँच के लिए सुनो कहानी परेशान पहिया और कक्षा छः से आठ के लिए पढ़ो कहानी टॉमी द ग्रीडी कैट।
शनिवार को बाल वाटिका में सुनो कहानी, यह क्या है? कक्षा एक और दो के लिए पढ़ो कहानी, मैं ऐसी ही हूँ। कक्षा तीन से पाँच के लिए पढ़ो कहानी, लाल या हरे सेब। और कक्षा छः से आठ के लिए है पढ़ो कहानी, मसाला चाय। तो ये तो गतिविधि जो इस हफ़्ते भेजी गई हैं, प्रत्येक कक्षा के लिए हमने नोट कर लिया। इसमें आवश्यक नहीं है कि आप बाल वाटिका से लेकर कक्षा आठ तक के लिए इस तरह कॉलम बनाएँ। आप जिस भी कक्षा को डील करते हैं, जिस भी कक्षा की ज़िम्मेदारी है, आप केवल उस कक्षा का लेकर भी बना सकते हैं। मान लीजिए आप कक्षा तीन के क्लास टीचर हैं और उसकी ही ज़िम्मेदारी है तो आप केवल कक्षा तीन के लिए लिखिए। यदि आपके पास कक्षा एक दो की ज़िम्मेदारी है तो आप केवल कक्षा एक दो का लिखिए। कक्षा छः से आठ के लिए भी यही है। और यदि आपके पास कक्षा एक से लेकर पाँच तक की पूरी ज़िम्मेदारी है या छः से आठ तक की ज़िम्मेदारी है तो आप उस प्रकार से गतिविधि के अंतर्गत कॉलम बना लीजिए। आवश्यक नहीं है कि आप हर कक्षा के लिए कॉलम बनाएँ। अब अगले पेज पर चलते हैं कि जब हम ये गतिविधियाँ बच्चों को सेंड करेंगे तो बच्चों की तरफ़ से जो फीडबैक आएगा वो हमें इसमें नोट करना है। तो बच्चों द्वारा की गई गतिविधियों का संकलन द्वितीय सप्ताह सत्रह एक दो हज़ार बाईस से बाईस एक दो हज़ार बाईस तक का। इसमें वही सारे कॉलम हैं, बस इस बार एक कॉलम हमने बढ़ाया है। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला कॉलम है दिनांक, दूसरा है क्रम संख्या, तीसरा है छात्र या छात्रा का नाम, कक्षा, गतिविधि। अब ये जो एक एक्स्ट्रा कॉलम हमने बढ़ाया इस बार सप्ताह का और एक प्रेषण, ये तो था ही, केवल एक एक्स्ट्रा कॉलम बढ़ाया है सप्ताह का। सप्ताह का इसलिए बढ़ाया है क्योंकि कभी-कभी हमारे बच्चे काम कुछ देर से भी करके देते हैं, क्योंकि ये मोबाइल का काम है, मोबाइल जब उनको अवेलेबल होगा तभी वो ये काम कर पाएँगे, भेज पाएँगे हमको, कर तो लेंगे लेकिन भेजने में उनको समस्या आती है, तो काम आने में थोड़ा देर भी हो सकती है। इसीलिए यहाँ पर एक कॉलम और बढ़ा दिया। जैसे मैं आपको उदाहरण से बताती हूँ, जैसे सत्रह जनवरी को कैलाश नाम का छात्र है, वो कक्षा पाँच का है, उसने उसने गतिविधि मेरा प्रथम परिचय फल व सब्जियों से एक ऑडियो बनाया था, जो कि उसने मुझे सत्रह जनवरी को भेजा है और वो सप्ताह एक का कार्य था, सप्ताह एक की कार्य योजना में शामिल था, लेकिन उसने भेजा मुझे दूसरे हफ्ते। तो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिया है कि सप्ताह एक का कार्य है ये। कौन से सप्ताह का कार्य है? एक का। तो यहाँ पर हमने लिख दिया एक, और उसने क्या भेजा? ऑडियो, तो हमने यहाँ ऑडियो मेंशन कर दिया। अब दूसरा जो छात्र है, सॉरी ये छात्रा है राधा, कक्षा तीन की है। गतिविधि पढ़ो कहानी आज छी, ये इसी सप्ताह की कार्य योजना का भाग है और जब ये पढ़ रही थी तो इसके फादर ने फ़ोटो लेकर और उसको सेंड किया, तो हमने यहाँ लिख दिया फ़ोटो। हमें क्या प्राप्त हुई है? फ़ोटो। और ये कौन से सप्ताह की कार्य योजना का पार्ट था? सप्ताह दो का था, तो हमने सप्ताह दो लिख दिया। इसी तरह राखी कक्षा दो की, सुनो कहानी में अकेली मछली गतिविधि, इसका भी फोटो आया और ये भी सप्ताह दो का कार्य है, तो हमने सप्ताह दो लिख दिया। आनंद कक्षा चार का छात्र, पढ़ो कहानी आज छी, ये भी दूसरे हफ़्ते का कार्य है तो सप्ताह क्रमांक दो हो गया और इन्होंने वीडियो सेंड किया है तो वीडियो लिख दिया। आयुष, जो कि कक्षा एक का छात्र है, इसने कविता परिवार के सदस्य का वीडियो बनाकर भेजा। लेकिन ये कविता जो परिवार के सदस्य है, वो सप्ताह एक की कार्य योजना में शामिल था तो यह सप्ताह क्रमांक में आ गया एक। इस प्रकार आप अपने छात्र छात्राओं के जो फीडबैक ले रहे हैं, इसी तरह नोट करते जाएँ और प्रतिदिन लिखते जाएँ तो ये आपका पूरा रिकॉर्ड मेंटेन होता चलेगा। आपको कोई भी समस्या आगे नहीं आएगी। यदि आपको ये वर्क अच्छा लगा है तो आप भी इसी प्रकार नोट डाउन कर लीजिए और यदि अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।